गुड़ मॉर्निंग वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल जेंटल ब्रेज तो आज शुवे मैंने गरम पानी के साथ थोड़ असा निंगु का जूश मिला के पिया और फिर उसकी बाद ब्रेकफस्ट में मैंने दो ब्रेड बटर के साथ गरम कर लिया और उसके उपर खीरा टामाटर देके उसके उपर थोड़ा सा ब्लैक पेपर और चाट मसाला मिक्स किया और उसके साथ एक एपल लिया फट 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 ब्रेकफस्ट करके मैं जल्दी से रेडियू उसी टाइम बहुत तीज बारिस टार्ट हो गई तो मैं लैप नहीं जा पाई आप लोग दे सकते हो बाहर कितनी तेज बारिस हो रही है ऐसे बहुत ज्यादा बादल तो नहीं है दूपी है लेकिन उसके साथ बारिस भी बहुत तेज हो रही है ऐसे बारिस में भीगना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है लेकिन हर टाइम नहीं नहाने के टाइम बारिस हो तो ही अच्छ तो गई तो बहुत तेज भूक लग गया था तो इसलिए मैंने फोड़ा सचना लिया और उसके साथ ही मैंने खाना बनाना स्टार्ट कर दिया खाने में मैंने आज थोड़ा सा मीलेट और मूंग दाल का खिचडी बनाया तो अभी जैसे मैं जस्ट मेरा वेट लोज जनने स्टार्टी कर रही हूँ तो इसलिए मैं ट्राइ करती हूँ कि मैं पहले जेतना खाना खा रहे थी उतना ही खाना खाऊ और धीरे घीरे उसको ठोड़ा से रिडियोस करूँ खाने में थोड़ा तो इसलिए मुझे बहुत तेज भूग लग रहा था तो मैंने थोड़ा ज्यादा ही खिचड़ी लिया और फिर खिचड़ी के साथ मैंने एक टमाटर लिया और एक मिर्ची और एक बॉयल्ड एक तो ये था मेरा सिंपल सा दोपहर का खाना फिर खाना खाने के बाद मैंने एक टेफन बॉक्स में थोड़ा सा अलमन्ड तीन खजूर और थोड़ा सा वलनेट पैक करके रेडी होके लैब के लिए निकल गए ये जो आयटी मैडरस का कैमपस है ये मुझे बहुत अच्छा लगता है कि यूँकि चारो तरफ पेड़ी पेड़ है आपको हर तरफ सिर्फ हर्याली दिखेगी एक्च्वेली चिन्नाई में गर्मी का मौसम मेरे ख्याल से दस महिना कॉंसिडर कर सकते हैं तो ये बहुत ज्यादा पेड़ पौदे के कारण जो रोड है उसमें कहीं पर धूब कहीं पर छाओ है तो अगर आप पैदल चलो या साइकल लेके जाओ दोनों ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा सा टेंपरेचर बाहर के कंप्यार में अंदर थोड़ा सा 2-3 डीगरी कम रहता है जो मुझे फील होता है और फिर साम को मैं थोड़ा सा वाक के लिए निकल गई क्यूंकि आज मैं एक्सिसाइज नहीं करूंगी तो इसलिए ये IIT Madras का स्टेडियम है मुझे ये स्टेडियम में आना बहुत ही पसंद है क्योंकि यहां बहुत सारे लोग कोई दौटते हैं कोई दूसरा कुछ एक्सिसाइज करता है तो अगर आपका मन ना भी हो मतलब कुछ एक्सिसाइज या रनिंग के लिए आपको इन और फिर अभी मैं बापस जा रही हूं लैव वहां से बैग लेकि अपना फिर मैं अपने रूम के लिए निकल जाओंगी फिर रूम में आके मैंने पहले खाना बनाया तो खाने में मैंने आज मैं अपने खाने के लिए ले रहे हूं दो मिलेट रोटी और उसके साथ मैंने आज श्वयबीन आलू का सब्ची बनाया तो वह थोड़ा सा ले लेती हूं फिर मैं खाना खाके आज बहुत टायर थी तो फिर मैंने चाए नहीं पिया और फिर मैं सो गई आज जल्दी से चली गुट नाइट टेक क्यार बाई बाई